हेलो फ्रेंड्स, जय गुरुदेव। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि पत्नी अपने पति से वो कौन से राज है जो अपने जीवन पर्यंत नहीं बताती। जान चली जाए, ये जीवन चला जाएगा, लेकिन पत्नी ये राज अपने पति से कभी नहीं बताएगी। दोस्तों, पति पत्नी का रिश्ता दुनिया में सबसे भरोसे का रिश्ता माना जाता है। पति पत्नी सुख दुख में एक दूसरे के साथी होते हैं, लेकिन इतना सब कुछ होने के बाद भी पत्नी अपने पति से ये राज कभी नहीं बताती। मर जाएगी लेकिन ये राज बताकर नहीं जाएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि वो कौन से राज है जो पत्नी अपने पति को कभी बताना नहीं चाहती। तो नंबर वन है, कहा जाता है कि महिलाओं में एक तरफा प्यार हो जाया करता है। हर महिला किसी न किसी को मन से ज़रूर पसंद करती है। एक तरफा प्यार किसी न किसी से हर महिला को हो ही जाता है। कोई भी महिला अपने पति से ये बात जीवन पर्यंत नहीं बताती, अपने दिल में छुपा के रखती है। दूसरी बात है रोमांस की। पति कभी भी पूछते हैं कि अपनी पत्नी से तुम मेरे रोमांटिक स्वभाव से या रोमांटिक बातों से खुश हो कि नहीं, तो पत्नी कभी खुल के नहीं बताएगी खुश हूँ या नहीं, नहीं बताएगी। बस वो यही बोलेगी कि हाँ, मैं आपके साथ बहुत खुश हूँ। वो अपनी भावनाओं को छुपा के रखती है। तीसरी बात है, कई बार गृहस्थी जीवन में कुछ ऐसे फैसले होते हैं जो पति खुद ले लेते हैं, उसके बाद पत्नी से पूछते हैं या सहमति लेते हैं कि तुम मेरे इस फैसले से खुश हो या नहीं। लेकिन पत्नी पति के फैसले से खुश नहीं भी है तो भी अपने दिल की बात छुपाते हुए बोल देती है कि हाँ, मैं आपके फैसले से खुश हूँ, आप जो कर रहे हो ठीक ही कर रहे हो। ऐसा बोलने के पीछे वजह ये होती है कि पत्नी सोचती है कि मैं अपने पति को अपने मन की बात बोल दूंगी तो मेरी वजह से घर में झगड़े होंगे, घर में अशांति होगी, इसीलिए पत्नी अपनी मर्जी को अपने दिल में छुपा के रखती है।
चौथी बात है धन की बचत करना। पत्नी अपने पति के द्वारा दिए गए घर खर्च के पैसों में से कुछ पैसे ज़रूर बचा के रखती है। ख़ास तौर पर वो महिलाएँ जो नौकरी नहीं करती, बाहर पैसे कमाने नहीं जाती और उनके पति घर खर्च के लिए जो पैसे देते हैं, उन्हीं पैसों में से वो थोड़े पैसे बचत करके रख देती हैं। मुसीबत के समय घर संभालने में अहम भूमिका निभाती हैं ऐसी पत्नियाँ, लेकिन इस राज को वो अपने दिल में छुपा के रखती हैं। कोई भी पत्नियाँ कभी भी पति को नहीं बताती। उन्हें ये लगता है, पत्नियों को ऐसा लगता है, ऐसा मानना है कि अभी मैं ये बात पति को बता दूंगी तो पति को ऐसा लगेगा कि कहीं मैं ज़्यादा पैसे तो नहीं दे रहा हूँ पत्नी को, थोड़े पैसे में ही घर चल जाता है तो इतना ज़्यादा पैसे देने की क्या ज़रूरत है। और दोस्तों, शायद कहीं ना कहीं सच भी है, अगर बता दें तो पति लोग कम पैसा देने लगेंगे, लेकिन जो भी है, लेकिन पत्नियां बताती नहीं हैं ऐसे राज को। 99% पत्नियां ये काम करती हैं और बचा के रखती हैं पैसे अपने घर खर्च में से, इसलिए इस राज को अपने तक ही रखती हैं, पति को कभी भी नहीं बताती। ये राज तभी खुलता है जब पति या परिवार आर्थिक संकट में हो। और पांचवी बात है अपनी बीमारी। दोस्तों, पत्नियां अक्सर यही सोचती हैं कि हमारी बीमारी को लेकर हमारे पति को कोई तकलीफ़ ना हो, हमारी वजह से हमारे पति को कोई दुख ना हो, उनको टेंशन ना हो, उनको ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। इसीलिए पत्नी को अगर कोई बीमारी है भी तो अपनी बीमारियां पति को इतना जल्दी नहीं बताती, लेकिन इसकी वजह से पत्नी को बहुत ज़्यादा मुसीबतों का भी सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों, और बातें तो सही है, लेकिन इस बीमारी के बाद में मैं भी बोलना चाहूँगी कि समय रहते अपने पति को बता देनी चाहिए, नहीं तो भारी नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। तो इस वीडियो में आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करना। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। आज के लिए बस इतना ही। जय गुरुदेव।